boult का नया TWS हमारे पास आ चुका है। इसका नाम है boult audio x60। चलिए जल्दी से इसको खोल लेते हैं। ये मुझे पड़ा है तेरह सौ रुपये का अमेज़न के ऊपर और ये खुल गया पैकेज और ये आ गया बॉक्स boult x60 का। मेड इन इंडिया लिखा गया है, लेकिन हमें सबको पता है कि ये मेड इन इंडिया नहीं है। बॉक्स खुलते ही सबसे पहले आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन देखने को मिल जाता है, जिसमें यूज़र मैनुअल दिया गया है, साथ में एक वारंटी का कार्ड और ये रहा TWS। साथ में एक एक्सेसरीज का बॉक्स दिया गया है जिसके अंदर आपको एक्स्ट्रा ईयर टिप्स और USB type C charging cable मिलता है। तो ये है boult audio x60। मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर का खरीदा है। देख सकते हैं आप किस प्रकार का यहाँ पे डिजाइन देखने को मिलता है। सामने की तरफ चार LED इंडिकेटर, नीचे की तरफ USB type C port और यहाँ पे जो डिज़ाइन है वो बहुत ही ज़्यादा कॉम्पैक्ट है और बहुत ही ज़्यादा पोर्टेबल है। बहुत ही अच्छा डिज़ाइन दिया गया है। सामने boult audio का ब्रांडिंग, ढक्कन कुछ इस प्रकार से यहाँ पे खुलता है और इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। प्लास्टिक क्वालिटी काफ़ी बढ़िया लगी है मुझे। यहाँ पे पीछे की तरफ देख सकते हैं आपको हिंज देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पे हिंज जो है वो अंदर की तरफ से दिया गया है। काफी अच्छी क्वालिटी का हिंज मुझे ये लगा है। ईयरबड्स की बात करूँ तो ईयरबड्स यहाँ पे बहुत ही कॉम्पैक्ट शेप और साइज में आते हैं। प्लास्टिक का ही बना हुआ है ईयरबड्स। इसके कंफर्ट की बात करूँ तो पहन कर देखते हैं तो काफी ज्यादा कंफर्टेबल है ये। डेफिनेटली आप इसको पहन करके जो है घंटों तक मूवीज, वेब सीरीज देख सकते हैं और आराम से जिम वगैरह भी कर सकते हैं। कनेक्टिविटी के मामले में इसमें आपको ब्लूटूथ 5.3 मिल जाता है। जल्दी से इसको Phone के साथ कनेक्ट करते हैं। इसको Phone से कनेक्ट करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। सिंपली आपको यहाँ पे जो है ढक्कन खोलना है और आपको यहाँ पे एलईडी इंडिकेटर्स जलते हुए दिख जाएंगे। Phone के अंदर आपको ब्लूटूथ ऑन कर लेना है और रिफ्रेश कर लेना है ब्लूटूथ मेनू को और यहाँ पे आपको boult audio x60 दिख जाएगा। पेयरिंग प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा इजी और काफ़ी फास्ट था। यहाँ पे फैक्ट्री से मुझे 100% बैटरी चार्ज करके दिया गया है। सेटिंग्स के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे आपको AAC का कोडेक नहीं दिया गया है। इसका मतलब ये है कि ये जो है SBC codec support करता है। इसका मतलब ये है कि ये जो है SBC codec support करता है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे ये HD audio play नहीं कर पाएगा। बारह सौ रुपये तेरह सौ रुपये के अराउंड में आपको SBC codec नहीं दिया जाता है। ये काफ़ी खराब बात मुझे लगी है boult audio x60 की। इसमें आपको तेरह एम एम के ड्राइवर्स मिल जाते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो इसकी साउंड क्वालिटी है वो मुझे बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगी है। इसमें आपको बेस बहुत तगड़ा मिलता है और इसके साथ साथ क्लैरिटी भी बहुत ही अच्छी दी गई है। इंस्ट्रूमेंट कितने अच्छे तरीके से सुनाई दे रहा था यार, तेरह सौ रुपये के अंडर में इतनी अच्छी क्लैरिटी दी गई है, वही बड़ी बात है यहाँ पे। डेफिनेटली मुझे इसकी साउंड क्वालिटी इसके प्राइस के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है, क्योंकि इसका जो प्राइस है ना वो तेरह सौ रुपये का, लेकिन इसका जो साउंड क्वालिटी है वो यहाँ पे दो हज़ार रुपये के TWS जैसा है। डेफिनेटली साउंड क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है, बेस काफ़ी तगड़ा है, क्लैरिटी काफ़ी अच्छी है और सिंगर का आवाज़ बहुत ही खूबसूरत तरीके से सुनाई देता है। ओवरऑल मुझे इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी तगड़ी लगी है। फीचर्स की बात करूँ तो यहाँ पे आपको I P X फाइव की रेटिंग मिल जाती है, तो ये हल्के फुल्के पानी झेल सकता है, लेकिन आप इसे पानी में एकदम डुबा मत देना, ये जो है आप जिम में यूज कर सकते हैं, पसीना वगैरह तक जो है ये झेल सकता है ओवरऑल। लेकिन यहाँ पे इसमें आपको गेमिंग मोड भी दिया गया है जिसमें आपको जो है 45 ms का लो लेटेंसी मिल जाएगा। हल्का फुल्का गेमिंग आप इसमें कर सकते हैं, लेकिन अगर आप प्रोफेशनल है तो आपके लिए TWS recommended नहीं रहेगा। लेकिन इसमें जो है आपको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन भी दिया गया है। गेमिंग मोड तो तगड़ा काम करता ही है इसका, लेकिन साथ ही साथ इसमें जो एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन दिया गया है वो यहाँ पे 30 डेसिबल्स तक का नॉइस कैंसिल आउट कर पाता है। इसका मतलब ये है कि ये जो है सिर्फ और सिर्फ पंखे का आवाज, एसी का आवाज, ऐसी छोटे छोटे आवाज जो है ये कैंसिल कर पाएगा। लेकिन यहाँ पे जो ट्रैफिक का आवाज होता है, फ्लाइट का आवाज होता है, वो सब यहाँ पे ये जो है कैंसिल आउट नहीं कर पाएगा। डेफिनेटली इसका एएनसी बहुत ही कम चीजों को जो है कैंसिल कर पाता है, लेकिन तेरह सौ रुपए के अंडर में एएनसी दिया गया है, वही बड़ी बात है। बैटरी लाइफ और चार्जिंग की बात करूँ तो यहाँ पे बैटरी कैपेसिटी नहीं बताया गया है। boult हमेशा से जो है बैटरी कैपेसिटी नहीं बताता है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने क्लेम किया है कि आपको जो है तीस घंटे का बैटरी बैकअप मिलेगा, जो कि इस प्राइस के हिसाब से काफी बढ़िया है। लेकिन वहीं पे जो है इसमें आपको फास्ट चार्जिंग भी दिया गया है। अगर आप इसे दस मिनट के लिए चार्ज करते हैं तो आपको एक सौ पचास मिनट का बैटरी बैकअप मिलेगा, जो कि काफी अच्छा है। लेकिन यहाँ पे जो है बैटरी को फुल चार्ज करने में दो घंटा टाइम लग जाएगा। ओवरऑल बैटरी बैकअप और फास्ट चार्जिंग दोनों ही काफी अच्छी चीज दी गई है तेरह सौ रुपए के अराउंड में। जल्दी से इसका एक कॉल टेस्ट कर लेते हैं, जहां पे हम टेस्ट करेंगे कि किस प्रकार से इसका माइक्रोफोन काम करता है, क्या आपका आवाज क्लियर तरीके से सामने वाले तक पहुंचता है या नहीं। तो ये रहा कॉलिंग टेस्ट, और ईयरफोन लगा के कॉलिंग टेस्ट सुनिएगा ताकि आपको जो है अच्छी तरीके से पता चले कि इसका माइक्रोफोन कैसा काम कर रहा है।
तो ये है एक calling test Boult Audio X60 का। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इनको पहना हुआ है और ये टेस्टिंग जो है घर के अंदर हो रही है। क्यों घर के अंदर हो रही है? क्योंकि यहाँ पे जो है हम फैन के नीचे खड़े हैं, फैन जो है फुल स्पीड पे आपका चल रहा है और साथ ही साथ यहाँ पे एसी भी चल रहा है। तो आप यहाँ पे सुन सकते हैं कि कितना बैकग्राउंड नॉइज इसमें सुनने में आ रहा है, मेरा आवाज कैसे आ रहा है, सब कुछ आप यहाँ पे सुन करके डिसाइड कर सकते हैं। तो ये था एक calling test Boult Audio X60 का।
तो ये है calling test Boult Audio X60 के माइक्रोफोन का। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं आउटडोर कंडीशन में से टेस्ट कर रहा हूँ, कितना आपको गा, गाड़ियों की आवाज़ आ रही है वो सब आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। बाकी यार यहाँ पे ओवरऑल ये है एक outdoor test Boult Audio X60 का।
ओवरऑल जो है ये वाला TWS मुझे तेरह सौ रुपये के अराउंड काफ़ी अच्छा लगा है। हालांकि इसका ANC उतना अच्छा नहीं है जितना हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे तेरह सौ रुपये का ही है तो थोड़ा सा ANC काम करता है, बहुत ही थोड़ा सा दिया गया है, जैसे कि पंखे का आवाज़, एसी का आवाज़ ये कैंसिल कर पाएगा, लेकिन उससे ज़्यादा ये कैंसिल नहीं कर पाएगा, तो थोड़ा मोड़ा ANC दिया जाता है, लेकिन इतने बजट में इतना ही मिलता है। बाकी साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छी है, डिज़ाइन बहुत ही बढ़िया लगा है मुझे। ओवरऑल काफ़ी अच्छा TWS निकल करके आता है तेरह सौ रुपये के अराउंड में। नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना कि इसको किसके साथ कंपेयर करना चाहिए। बाकी इतना था इस वीडियो में, आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।